Hi guys, welcome to YouTube channel get goal online. So guys, बात करें उनहत्तर शिक्षक भर्ती परीक्षा की। जैसा कि आप लोगों को सभी को पता है कि उसकी विज्ञप्ति जारी हो चुकी है और भर्ती जल्द होने वाली है। तो आज 9 मई 2020 की ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ में कि संशोधन उत्तरी कुंजी जो है वो आज जारी हो जाएगी आप लोगों की। और इसी के साथ में खबरें आ रही हैं सूत्रों से कि तीन प्रश्न डिलीट होंगे और एक सौ सैंतालीस प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे। अब बात आती है कि तीन प्रश्न डिलीट होंगे तो एक सौ सैंतालीस, डेढ़ सौ नंबर का पेपर था, अब एक सौ सैंतालीस नंबर ही पे जब मेरिट बनेगी तो क्या अंतर पड़ेगा, तो मैं उसके पहले बताऊं। उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें और सभी को शेयर कर दें वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे कि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो। सो गाइस, मैं आपको बता दूं, यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है कि सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा की उत्तर कुंजी आज जारी होगी। बेसिक शिक्षा परिषद में उनहत्तर सहायक अध्यापकों की भर्ती परीक्षा की उत्तर कुंजी शनिवार को जारी की जाएगी। उत्तर कुंजी में से तीन प्रश्न डिलीट किए जाएंगे। परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि उत्तर कुंडली पर मिली आपत्तियों के निस्तारण के लिए गठित कमेटी ने तीन प्रश्न डिलीट करने की सिफारिश की है। कमेटी की सिफारिश मानते हुए तीन प्रश्न डिलीट करने का निर्णय लिया गया है। उन्होंने बताया कि डेढ़ सौ में से एक सौ सैंतालीस प्रश्नों के उत्तर के साथ अंतिम उत्तर कुंजी शनिवार को वेबसाइट पर जारी हो जाएगी। वहीं आप दूसरी न्यूज़ कटिंग में देख सकते हैं कि यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है कि उनहत्तर या सहायक अध्यापक भर्ती के हिंदी के तीन प्रश्न कोर्स से बाहर से हैं, मतलब हिंदी के तीन प्रश्न कोर्स से बाहर से हैं। इसमें से या तो सबको समान रूप से एक एक अंक मिलेगा या फिर तीन प्रश्न हटाकर एक सौ सैंतालीस नंबर पर परिणाम घोषित किया जाएगा। इसका निर्णय अभी तक हुआ नहीं है और परिणाम जारी करने से पहले परीक्षा समिति की बैठक में अंतिम फैसला होगा। सो गाइस, यहाँ पर जो खबरें आ रही हैं कि तीन प्रश्न डिलीट होंगे, तो ये कुछ लोगों के लिए राहत बड़ी खबर भी हो सकती है और कुछ लोगों के लिए निराशाजनक भी खबर हो सकती है। वो कैसे हो सकती है कि मान लीजिए कि अभी कोई व्यक्ति जो तीन प्रश्न डिलीट किए जा रहे हैं उन प्रश्नों पर किसी व्यक्ति को नंबर मिल चुका है और वो प्रश्न और वो पासिंग मार्क्स के बॉर्डर पर है, बिल्कुल पास हुआ है, और उस टाइम पर तीन प्रश्न डिलीट होंगे तो फिर ये तीन नंबर कम हो जाएंगे, इसका मतलब वो फेल की श्रेणी में आ जाएगा। और बेनिफिट क्या रहेगा कि जो तीन प्रश्न डिलीट हो रहे हैं जिस व्यक्ति के, और उस व्यक्ति के उन तीनों नंबर तीनों प्रश्नों पर कोई अंक नहीं मिला है, जब कोई अंक नहीं मिला है तो उसके लिए बहुत बड़ा फ़ायदा हो जाएगा, क्योंकि वो अगर फेल के कगार पर था, एक नंबर या दो नंबर से फेल हो रहा था, तो वो भी व्यक्ति यहाँ पर पास हो जाएगा, तो ये अंतर पड़ेगा। और यदि Common Number दिए जाते हैं सरकार के द्वारा तो फिर सभी लोगों को फ़ायदा है, तो सभी लोगों को पूरा पूरी तरह से फ़ायदा है, क्योंकि तीन नंबर बढ़ जाएंगे तो जो एक दो नंबर से रुके हुए हैं तो वो भी सभी का सभी का क्लियर हो जाएगा पेपर और वो एक भावी शिक्षक बन पाएंगे। और आज उत्तर कुंजी जारी होने के बाद में कल या आज शाम तक आपका हो सकता है Result आ जाए।
बहुत ही जल्दी है और अपने सारे डॉक्यूमेंट तैयार कर लीजिएगा। अगर किसी के डॉक्यूमेंट्स में कोई लेकर क्वारी है तो कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो आपको डॉक्यूमेंट्स के ऊपर प्रोवाइड करा दी जाएगी, जिससे कि आप सभी लोगों का टेंशन दूर हो जाए। सो गाइस, यहाँ पर बहुत बड़ा थोड़ा सा फ़र्क पड़ने वाला है। जो पासिंग मार्क्स होगा, अगर तीन परसेंट डिलीट होते हैं तो पासिंग मार्क्स भी कम हो जाएगा सभी के लिए, उसकी चिंता ना करें कि अभी जैसे कि डेढ़ सौ में से डेढ़ सौ में से सतानवे नंबर पर पास था, सतानवे नंबर पर, तो फिर उसका पासिंग मार्क्स भी घटेगा परसेंटेज के हिसाब से। और अगर जो ओबीसी या जन नब्बे नंबरों से नब्बे नंबर थे जिसके, और उसका नब्बे नंबर ना होके अट्ठासी नंबर हो जाएंगे, तो इस तरीके से उसका पासिंग मार्क्स भी गिरेगा। तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.